तो दोस्तों फैंटेसी का एक ऐसा चैनल जो आपको कम इन्वेस्ट पे अधिक प्रॉफिट के लिए हमेशा से प्रयास करता है, साथ ही साथ आपको ऐसे मैच कवर करके देता है जिनका लाइनअप नहीं होता है, उसमें हम लोग हमेशा से काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन करते हैं। तो क्या ये रणजी ट्रॉफी मैच में लास्ट मैच देखा जाए तो लाइनअप नहीं आई थी, लाइनअप नहीं आएगी तो हम लोगों के लिए बेहतर होता है, लेकिन यह मैच जीएल के लिए काफ़ी बेहतर हो सकता है। क्यों? जितना भी प्लेयर मैं पिक कर रहा हूँ उनका सिलेक्शन काफ़ी कम है और आपको जो मैं स्कोर कार्ड दिखाऊंगा आप भी यही कहोगे कि सिलेक्शन कम है, वो अलग की बात है, लेकिन प्लेयर काफ़ी बढ़िया है। तो आपको दिखाऊंगा लास्ट के एक मैच, लेकिन मैं जो team दूंगा वो लास्ट सीजन के पूरा स्कोर कार्ड को देखते हुए मैं एक बेहतर team देने का प्रयास करूंगा जो मैं हमेशा देता हूं। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे Teligram चैनल में आपको जुड़ना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, लिंक के जरिए जुड़ोगे, सही सटीक चैनल पे चले जाओगे। अगर यदि आप सर्च भी करना चाहते हो तो सर्च कर सकते हो Domestic Playing11। तो दोस्तों जैसे यहाँ पर सर्च करोगे 33.2 के सब्सक्राइबर के आसपास दिखेंगे, यहीं पर आपको आकर जुड़ जाना है। इनसे अधिक सब्सक्राइबर वाले, कम सब्सक्राइबर वाले हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे। वो बिल्कुल फेक चैनल है, ओरिजिनल चैनल जो है आपके स्क्रीन के ऊपर। तो दोस्तों यह स्कोर कार्ड काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि यह मुकाबला 17 तारीख को खेला गया, 17 से 20 चला था, 4 दिन का ये होता है डोमेस्टिक रणजी ट्रॉफी है और ये टेस्ट मैच है। अब यहाँ पर पहले एमपी यहाँ पर बल्लेबाजी किया था, तो यहाँ पर गुजरात की team जो पहले गेंदबाजी किया और कोलरिया की बात करें 2 विकेटें ले गए। सी गाजा जिनका देखोगे रिकॉर्ड लास्ट सीजन भी काफ़ी बढ़िया रहा था। अब देखो एक ऐसा प्लेयर नागसवाला, इनका नाम मैं बता दूं, ये हर सीजन ये 5 से 6 विकेटें हर मैच में होल्ड करता है, इनसे अधिक विकेटें आप ले लो। तो कैप्टन वाइस अगर यदि गेंदबाजी सेक्शन में देखा जाए तो सी गाजा, नागसवाला आर कोलरिया के ऊपर ज़्यादा डिपेंड करेगा, लेकिन नागसवाला जो है काफ़ी बढ़िया है। ओडीआई विजय हजारे ट्रॉफी उठा लो, कोई भी India के डोमेस्टिक मैच होता है ना तो ये सबसे ज़्यादा विकेट लेने के मामले में आगे रहते हैं। इनके अलावा एस देसाई जीएल के लिए बेहतर है, करण पटेल पार्ट टाइम गेंदबाजी करेंगे लेकिन बल्लेबाजी आपको अच्छा करके जरूर देंगे। इनके अलावा आर भट्ट की बात करें जीएल पे ट्राई करें, वो भी काफ़ी रिस्की होने वाला है। अब इनकी बल्लेबाजी देखी जाए तो बल्लेबाजी ज़्यादा तो नहीं रहा, पंचल आप इनको जानते होंगे, पी पंचल हर डोमेस्टिक मैच में ये खेलते हैं। जैसे आर गायकवाड़ अपनी team की तरफ से बेहतर प्रदर्शन करते थे विजय हजारे ट्रॉफी में, उसी तरह के पंचल है, लेकिन उतना बेहतर तो नहीं है, लेकिन काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। बी मेरा ही यहाँ पर फ्लॉप गए, लेकिन इनका देखोगे रिकॉर्ड, करियर रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है। लास्ट सीजन का भी रिकॉर्ड देखोगे ज़्यादा कुछ खास नहीं है, लेकिन प्लेयर थोड़ा सा नामी है। जुनेजा की बात करें, इनका रिकॉर्ड लास्ट सीजन भी बेहतर है, इस सीजन भी इन्होंने 53 रन की पारी खेली, ये भी बेहतर है। क्या इनको पिक करना चाहिए, किनके जगह पिक करना चाहिए वो भी मैं बताऊंगा। हेड पटेल विजय हजारे ट्रॉफी जो होता है 50 ओवर का, उसमें ये काफ़ी बढ़िया करते हैं। हर बार इनका सिलेक्शन कम रहता है, हम लोग इनके बल पे काफ़ी मैच विन भी किए हैं, लेकिन यहाँ पर हेड पटेल का सिलेक्शन तो अधिक है, प्लेयर भी काफ़ी बढ़िया, इन्हें तो पिक करना चाहिए। आर भट्ट जीएल में ट्राई करो, करण पटेल एसएल जीएल मिनी जीएल जहां भी चाहो ट्राई कर सकते हो, क्योंकि इनका रिकॉर्ड बल्लेबाजी से ज़्यादा बेहतर है, साथ में आपको गेंदबाजी भी करके देंगे।
इनके अलावा रोशन कालरिया की बात की जाए, गेंदबाजी तो काफ़ी बढ़िया करते हैं, साथ में आपको बल्लेबाजी से भी कुछ योगदान दे देंगे। जैसे कि इंडिया की तरफ से आप पता है शार्दुल ठाकुर की बात किया तो गेंदबाजी कितना बढ़िया करता है, साथ में बल्ले से भी योगदान देता है। सेम इस तरह के आर कलरिया है जो डोमेस्टिक में अपने बल्ले से भी कुछ योगदान देते हैं। नागासवाला यहाँ पर इन्होंने भी बल्ले से योगदान दिया, काफ़ी बढ़िया, लेकिन गेंदबाजी के लिए ज़्यादातर जाने जाते हैं, कैप्टन वाइस गेंदबाज पे जाना चाहते हो तो इनके ऊपर आप निश्चिंत जा सकते हो, कोई दिक्कतें नहीं आएगी। ऐसा नहीं कि एक मैच का स्कोर काट के तौर पे मैं बोल रहा हूँ, लास्ट का जितना भी सीजन होता है विजय हजारे से लेकर रणजी ट्रॉफी कहीं का भी ले लो, ये विकेट काफ़ी ज़्यादा लेते हैं। अब बात करें दूसरा इनिंग जब इन्होंने गेंदबाजी किया तो यहाँ पर देख सकते हो सी गाजा ने इस बार छः विकेट ले गया और कोलेरिया को यहाँ पर एक विकेट, एस देसाई को दो विकेट, नागासवाला को यहाँ पर एक ही विकेट यहाँ पर मिला, लेकिन इनका रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है। अब यहाँ पर देखो अट्ठासी रन पे गुजरात की team जो है सिमट गई थी, यहाँ पर कोई कुछ खास नहीं कर पाए। फिर से करण पटेल ने सत्ताईस रन की पारी खेली, अर्जुन नेजा ने तेरह रन, बस इन्हीं दोनों का स्कोर हाई रहा, इनके अलावा कोई कुछ खास नहीं कर पाए। इनके सामने जो team है वो केरला, इनकी team काफ़ी स्ट्रोंग है, लेकिन देखो गुजरात की team में गेंदबाज काफ़ी बेहतर है और केरला की team में गेंदबाज के साथ साथ बल्लेबाज काफ़ी बेहतर है। लास्ट मैच का स्कोर कार्ड देखोगे तो हम लोगों को team किसके आधार पे बनाना है, केरला के आधार पे बनाना है। कब बनाना है, जब पहले बल्लेबाजी करे तो ज़्यादा बल्लेबाज लेने का प्रयास करेंगे। चार डेज का टेस्ट मैच जो होता है ना, इस पर थोड़ा सा आपको अदर दिमाग लगाना होगा। जब मैं अभी कॉम्बिनेशन बनाऊंगा तो उस पर हम बात करेंगे, वहां पर फोकस करोगे, जीएल में आप बेहतर रैंक अवश्य लाओगे, एसएल और मिनी जीएल में भी अच्छा खासा विन कर सकते हो। तो दोस्तों केरला का स्कोर कार्ड देखोगे तो आपके जहन पे ये आएगा कि किनको मैं पिक करूं। चौदह से पंद्रह प्लेयर ऐसे हैं जिनको team में पिक करना ही चाहिए, ऐसा नहीं कि ड्रॉप नहीं करना चाहिए, बिल्कुल पिक करना चाहिए। लेकिन हम लोग तो ग्यारह ही प्लेयर का team बनाने वाला है, तो किस पे ड्रॉप करना चाहिए, किनके जगह किनको लेना चाहिए, ये थोड़ा सा आपको भी फोकस करना चाहिए। पहले यहाँ पर देखा जाए मंगोलिया की team ने पहले बल्लेबाजी किया, यहाँ पर केरला की team ने गेंदबाजी किया। तो यहाँ पर देखो एस श्रीसंत दो विकेटें ले गए, इनके अलावे मनु कृष्णन की बात किया ये तीन विकेटें लगे, बंसिल थम्पी जो कि यॉर्कर के लिए जाने जाते हैं एक विकेट ये ले गए। इनके अलावा ई एपली की बात की जाए, ईडन एपेल, ये देखो चार विकेटें लगे, ये प्लेयर काफ़ी बढ़िया, इनका सिलेक्शन देखो काफ़ी कम है, यानी कि बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जिनका सिलेक्शन काफ़ी कम है। इनके अलावा जब केरला पहले बल्लेबाजी के लिए आए तो भैया शुरुआत से आप पांच प्लेयर ले लो। अब देखो जलील सक्सेना यहाँ पर फ्लॉप गए, लेकिन जलील सक्सेना आपको गेंदबाजी भी करके दे देंगे बेहतर, तो यानी कि शुरुआत से आपको पांच प्लेयर पिक करना ही चाहिए। अब देखो पी राहुल ने यहाँ पर एक सौ सैंतालीस रन जड़े, इनके अलावे कुन्नू मल की बात की जाए एक सौ सात रन जड़े, लेकिन विजय हजारे ट्रॉफी में इनका रिकॉर्ड काफ़ी कमाल का है, लास्ट सीजन भी काफ़ी कमाल का है। इनके अलावा जलील सक्सेना के बारे में मुझे नहीं बताना चाहिए, फ्लॉप गए लेकिन कैप्टन भास के लिए बेस्ट है।
सचिन बेबी ये भी पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं, फुल टाइम भी गेंदबाजी करके आपको दे सकते हैं, बल्लेबाजी से काफ़ी बढ़िया, लास्ट सीजन का भी रिकॉर्ड इनका बढ़िया है। अब इनके अलावा देखो भी गोविंद का लास्ट सीजन तो ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं रहा था और ज़्यादा मौका भी नहीं मिला था। यहाँ पर जैसे मौका मिले इन्होंने 106 रन वो भी नाबाद जड़े। अब शुरुआत के पांच प्लेयर में किन्हीं को भी ड्रॉप नहीं करना चाहिए। आप सोच कर देखो कोई ऐसा लग ही नहीं रहा कि ड्रॉप करना चाहिए, तो क्या सारे प्लेयर पिक कर सकते हैं? तो वो तो कॉम्बिनेशन ही बताएगा। अब जब दूसरा इनिंग दूसरे टीम को खेलने के लिए दिया, यहाँ पर तो केरला एक ही इनिंग में इतना बड़ा स्कोर खड़ा कर पाया कि यहाँ पर मंगोलिया की टीम दो इनिंग में भी नहीं बना पाए। इनके अलावा बंसिल थम्पी ने यहाँ पर चार विकेटें लगे। इनके अलावा ईडन की बात करें यहाँ पर दो विकेटें लगे, जलील सक्सेना यहाँ पर तीन विकेटें लगे। तो ये रहा था इनका स्कोर कार्ड। केरला मजबूत है और मजबूत इस मैच में भी होने वाला है गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी से। लेकिन गुजरात की टीम का गेंदबाजी काफ़ी बढ़िया है, तो क्या केरला की टीम इसी तरह की शुरुआत से पांच बल्लेबाज बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे? तो थोड़ा चलिए कॉम्बिनेशन देखते हैं। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन देखेंगे, इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है, डिस्काउंट फ्री में दिलाने की बात हो या फिर फ्री में फ्री में आप लोगों को टी शर्ट दिलाने की बात हो, तो सारा मैं एक वीडियो के तहत आप लोगों को अपडेट कर देता हूँ, जिससे आप लोगों को काफ़ी फायदा होता है। तो इस वजह से हमारे चैनल को आपको बिल्कुल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो ना, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों विकेट कीपर में देखा जाए तो भी विनोद आपको तो नजर आएंगे, लेकिन जीएल पे ट्राई करो बेहतर रहेगा। अगर दोनों विकेट कीपर को लेना चाहते हो तो ले सकते हो, लेकिन एक विकेट कीपर लेना चाहो तो हेड पटेल से बेहतर कोई ऑप्शन नहीं है। अब यहाँ पर पी पंचल को पिक किया हूँ, सचिन बेबी को पिक किया हूँ। अब एम जुनेजा को पिक करना चाहिए, काफ़ी बढ़िया प्लेयर, लेकिन कैसे पिक करूँ? अगर यदि आप जीएल पर अलग अलग कॉम्बिनेशन ट्राई करना चाहते हो, मैं तो जीएल खेलने वाला हूँ एक से अधिक टीम और स्मॉल लीग काफ़ी कम खेलने वाला हूँ, पर आपकी मर्जी आप क्या खेलो। लेकिन हमसे अगर यदि पूछोगे तो मैं यही कहूँगा जीएल एक से अधिक टीम से ट्राई करो, ज़्यादा बेहतर रहेगा और एक अच्छा रैंक आ सकता है। क्यों रैंक आ सकता है आप, उनका मैं सोल्यूशन यहाँ पर बताऊँगा। पी पंचल का रिकॉर्ड ज़्यादा बेहतर तो लास्ट मैच में इन्होंने अर्धशतक जड़ा, लेकिन उतना बेहतर नहीं है कि कैप्टन वाइस देना चाहिए। चलिए तिरानवे परसेंट है, कोई बात नहीं। सचिन बेबी प्लेयर काफ़ी बढ़िया है, इनका भी सिलेक्शन चौरानवे परसेंट है, कोई दिक्कत नहीं। एम जुनेजा का भी देखोगे सिलेक्शन काफ़ी अधिक है, प्लेयर काफ़ी बढ़िया, इनको मैंने पिक नहीं किया। क्यों पिक नहीं किया? इनके अलावा देखो बी मेराई का सिलेक्शन सात परसेंट है, लेकिन प्लेयर काफ़ी बढ़िया है। कब इनका करियर रिकॉर्ड देखोगे तब, लेकिन अभी हाल फिलहाल बेहतर नहीं है। तो चलो सबने छोड़ा तो हमने भी इनको छोड़ा। अब इनको देखो आर कुन मेल की बात किया, देखो इनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया, इनका सिलेक्शन देखो बीस परसेंट है, कैप्टन वाइस भी दोगे तो गलत नहीं होगा, क्योंकि ये ये रणजी ट्रॉफी के लास्ट मैच नहीं, इनके अलावा विजय हजारे ट्रॉफी हुआ वहाँ पर भी इन्होंने बेहतर प्रदर्शन किया। पी राहुल एक सौ रन लास्ट मैच में मारकर आ रहे हैं, क्या इन्हें ड्रॉप करना चाहिए? आप ही सोचो। छः परसेंट सिलेक्शन, आप सिलेक्शन बेसिस पे जाओगे तो मज़ा नहीं आने वाला है। रिस्क लो, वो भी रिस्क क्या लेना चाहिए, जिनका रिकॉर्ड बेहतर है तो पिक तो करेंगे, कोई रिस्क नहीं है। तो इनको मैंने यहाँ पर पिक किया। इनके अलावा यहाँ पर आप देखो भी गोविंद, इनको पिक करना चाहिए, 106 रन जड़े, वो भी नाबाद रहे, यानी आउट ही नहीं हुआ। अब इनको किन के जगह मैं पिक करूँ, ये तो थोड़ी सी मुश्किल है। इनके अलावा एम जुनेजा का भी रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है, दो प्लेयर तो यहाँ पर सीधे तौर पे ड्रॉप हो रहा है। इनके अलावा ऑलराउंडर सेक्शन में जलील सक्सेना और कॉलरिया को यहाँ पर पिक किया, दोनों बल्ले से भी योगदान अच्छा देते हैं और साथ में गेंदबाजी, तो इन दोनों को भी पिक करना चाहिए। पीयूष चावला खेलेंगे तो पिक तो करना ही पड़ेगा, लेकिन लास्ट मैच नहीं खेले तो टेंशन की कोई बात नहीं, इन्हें मैंने पिक नहीं किया। अगर यदि किन्हीं की जगह खेले तो पिक कर सकते हैं। इनके अलावा देखो करण पटेल की बात किया, ये बल्ले से भी काफ़ी बढ़िया योगदान दे रहे हैं और गेंदबाजी कर पाते हैं। अगर यदि शुरुआती बल्लेबाज सॉरी शुरुआती गेंदबाज विकेटें नहीं लेंगे तो करण पटेल विकेटें ज़्यादातर ले जाएंगे। इनके अलावा बल्ले से तो बढ़िया योगदान दे रहे हैं, यानी तीन प्लेयर यहाँ पर मैंने ड्रॉप कर दिया, वो भी बेहतर है बिना कुछ बात विवाद का, यानी कि ऐसा नहीं कि इनका प्रदर्शन खराब है फिर भी इन्हें छोड़ना पड़ा। पेंसिल थम्पी को यहाँ पर पिक किया, सिगाजा को पिक किया, दोनों को तो पिक करना चाहिए। अगर यदि आप ड्रॉप भी करना चाहोगे तो बीच थम्पी को कर सकते हो, लेकिन ये काफ़ी बढ़िया है और थोड़ा सा अनुभवी है। इनके अलावा एम निधीश की बात करें, अगर यदि ये खेलते हैं तो ये भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो जाएंगे, लेकिन नहीं खेले तो इस पर बात नहीं करते हैं। श्री संत काफ़ी बढ़िया है, लेकिन इनको भी मैंने यहाँ पर ड्रॉप किया हूँ। इनके अलावा यू मनु कृष्णन, इनका भी रिकॉर्ड देखो, मैंने अभी लास्ट मैच में दिखाया, हर मैच में हर पारी में विकेटें ले रहे हैं, फिर भी मैंने इनको पिक नहीं कर पाया क्योंकि हमें ग्यारह प्लेयर ही पिक करना है। ये नगरसवाला का सिलेक्शन इक्कीस परसेंट है तो क्या सिलेक्शन बेसिस पे जाएंगे? नहीं, इनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है, लास्ट सीजन भी और भी अन्य जितने भी डोमेस्टिक मैच होते हैं वहाँ पर भी इनका सिलेक्शन काफ़ी, इनका प्रदर्शन काफ़ी बढ़िया है। तो इस वजह से मैं इनको पिक किया, हो सकता है मैं कैप्टन वाइस भी इनको दे दूँ। इनके अलावा ईडन की बात करें, इनका भी रिकॉर्ड मैंने दिखाया, लास्ट सीजन ज़्यादा ये कुछ खास नहीं किए थे और ज़्यादा मौका भी नहीं मिला था, लेकिन इस सीजन देखोगे काफ़ी बढ़िया दोनों पारी में इन्होंने काफ़ी बढ़िया साबित करके दिया। तो इस वजह से मैंने पिक किया। तो आपको चार से पाँच ऐसे बेस्ट प्लेयर के बारे में मैंने बताया, उनको मैंने ड्रॉप करके रखा हूँ, लेकिन ट्राई करना चाहिए, किनके जगह ट्राई करना चाहिए आपको भी थोड़ा सा फोकस करना चाहिए, जो मैंने स्कोर कार्ड दिखाया। इनके अलावा जीएल के लिए मैं क्यों कर रहा हूँ कि ये मैच बेहतर है, क्योंकि चार से पाँच प्लेयर जो मैं ड्रॉप किया हूँ, एक एक प्लेयर को रोटेट करके सारे प्लेयर को ड्रॉप करोगे, सॉरी ट्राई करोगे तो एक बेहतर रैंक आ सकता है जीएल पे। तो थोड़ा सा आप मेहनत करो, मेहनत करोगे तो ज़रूर उनका फल मिलेगा। तो दोस्तों कैप्टन मैंने जलील सक्सेना को दिया, वाइस पी पंचल को, दोनों का प्रदर्शन देखोगे तो कैप्टन वाइस तो नहीं देना चाहिए, कैप्टन वाइस के ऑप्शन देखोगे तो बहुत सारे यहाँ पर आ जाएंगे, पी राहुल, सचिन बेबी, कुनवेल, इनके अलावा आर कोलरिया, ये नगसवाला, तो ये सब ऑप्शन आते हैं। लेकिन फिर भी जलील सक्सेना के ऊपर इसलिए गया कि थोड़ा सा ये अनुभवी और गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों करते हैं। वॉइस का ऑप्शन मैं यहाँ पर पी पंचल तो दिया हूँ, लेकिन ये हमारा वॉइस शायद नहीं होने वाला। तो फाइनल टीम जो आएगी वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे आएगी, तो वहाँ पर आपको जुड़े रहना काफ़ी ज़रूरी है। तो दोस्तों मैं अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ, सीधा मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ।